अस्सलाम वालेकुम। लास्ट लेक्चर था हमारा प्रॉपर्टीज़ ऑफ रियल नंबर, जिसमें हमने एडिटिव प्रॉपर्टीज़ पढ़ी और मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टी पढ़ी। और आज भी हमारा प्रॉपर्टीज़ ऑफ रियल नंबर ही है, लेकिन अब हम पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ इक्वालिटी। तो प्रॉपर्टीज़ ऑफ इक्वालिटी ये है हमारे पास, वो कहता है आपके पास नंबर दिए होंगे फॉर ऑल ए बी सी, जो एलिमेंट हैं वो रियल नंबर के हैं। तो अब ये आपने जहन में रखना। तो इसके लिहाज से जो पहली प्रॉपर्टी है वो है रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी। रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी ये क्या होती है? कहते हैं रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी, उर्दू में इसको अक्सी प्रॉपर्टी भी कहते हैं। कहता है कि अगर आपके पास ए है तो वो बराबर होगा ए के। ये क्या बात हुई, ये तो सबको पता है ए है तो ए के बराबर ही होगा। तो ये यही प्रॉपर्टी है। वो कहता है कि एक नंबर पाँच है ना, तो वो पाँच के ही बराबर होगा, वो सात के बराबर, आठ के बराबर, नौ के बराबर, दस के बराबर नहीं होगा। पाँच नंबर पाँच के ही बराबर होगा। अगर आप शीशे में अपने आप को देखेंगे तो आप ही नज़र आएंगे, कोई और भूत वगैरह नज़र नहीं आएगा। उसके बाद आ जाती है सिमेट्रिक प्रॉपर्टी। सिमेट्रिक प्रॉपर्टी में वो आपको यही कहता कहता है कि अगर आपके सारे एलिमेंट रियल नंबर से लिए जा रहे हैं तो कहता अगर ए बराबर है बी के तो बी बराबर है ए के। अब आपके जहन में सवाल आएगा, ऊपर रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी में कह दिया ए बराबर है ए के और नीचे कह दिया ए बराबर है बी के, तो कंडीशंस होती हैं। कंडीशंस ये हैं सिमेट्रिक प्रॉपर्टी में, कहता है दो चीज़ें आपस में भी बराबर हो सकती हैं किसी कंडीशन में, जिस तरह दो बच्चों की एज बराबर हो सकती है। अगर ए की एज बराबर है बी की एज के तो ज़ाहिर सी बात है बी की एज बराबर है ए की एज के। और ये भी हो सकता है कि अगर ए क्लास नाइन्थ में है तो ज़ाहिर सी और कहता है बी क्लब जो ए नाइन्थ में है तो बी भी नाइन्थ में है, तो लिहाजा बी नाइन्थ में है तो ए भी नाइन्थ में है। तो ये इस तरह जो से वो कंडीशंस अप्लाई होती हैं। ये कंडीशंस आ जाती हैं, जब कंडीशंस आती हैं तो फिर उसके लिहाज से वो कहता है अगर ए बराबर होगा बी के तो बी बराबर होगा ए के। उसके बाद आपकी प्रॉपर्टी आ जाती है ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी।
ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी में वो आपको कहता है कि भाई अगर ए बराबर है बी के और बी बराबर है सी के तो ए बराबर होगा सी के। ए बराबर होगा सी के। भाई ये क्या कंडीशन है? वो कहता है कि अगर ए के पास पचास रुपये हैं और बी के पास भी पचास रुपये हैं तो बराबर हैं। अब बी के पास भी पचास रुपये हैं तो सी के पास भी पचास रुपये हैं तो लिहाजा ए और सी के पैसे भी आपस में बराबर होंगे। कहता है ए बराबर है बी के और बी बराबर है सी के तो लिहाजा ए बराबर होगा सी के। उसके बाद आपको कहता है एडिटिव प्रॉपर्टी, इक्वालिटी में एडिटिव प्रॉपर्टी। तो जो एडिटिव प्रॉपर्टी होती है उसमें कहता है कि अगर आपके पास दो नंबर हैं, ए बराबर है बी के, ए बराबर है बी के, तो देन एडिटिव है ना, तो उसने कहा कुछ ऐड कर देते हैं। अगर मैं इधर एक कोई चीज़ ऐड करूँगा तो ज़ाहिर सी बात है मुझे इधर भी वो चीज़ ऐड करनी पड़ेगी, तो तब ये बराबर होंगे। अगर इसके पास पचास रुपये हैं और इसके पास भी पचास रुपये हैं, तो मैं चाहता हूँ कि ए को साठ दे दूँ और फिर ये दोनों बराबर हो, तो ज़ाहिर सी बात है मुझे बी को भी साठ देने पड़ेंगे। जब तक मैं बी को साठ नहीं दूंगा तब तक जो सा है वो बराबर नहीं हो सकते। उसके बाद हमारे पास आ जाती है मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी। जो मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी है वो सेम एडिटिव की ही तरह है। कैसे? कहता है अगर ए बराबर है बी के, देन तो अगर मैं ए को सी के साथ मल्टीप्लाई करता हूँ तो बी को भी सी के साथ मल्टीप्लाई करूँगा तो वो भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। वो भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। उसके बाद हमारे पास आती है कैंसलेशन प्रॉपर्टी फॉर एडिशन। तो ये इसकी उल्ट है, ये इसकी उल्ट है कैंसलेशन प्रॉपर्टी। जो कैंसलेशन प्रॉपर्टी कहता है अगर आपके पास ए प्लस सी बराबर है बी प्लस सी के, देन ए बराबर है सी, ए बराबर है सॉरी बी के, ये प्लस हो रहा है इधर आके माइनस हो जाएगा, कटेगा तो ये आपस में बराबर हो जाएंगे। और इसी तरह वो आपको कहता है अगर कैंसलेशन प्रॉपर्टी मल्टीप्लिकेशन ए सी बराबर है बी सी के, देन ए बराबर है बी के, सेम ये इसकी उल्ट है।
अब इसी लिहाज से जिस तरह हमने प्रॉपर्टीज़ ऑफ इक्वालिटी पढ़ी, इसी तरह हमारे पास प्रॉपर्टीज़ ऑफ inequalities भी हैं। प्रॉपर्टीज़ ऑफ inequalities, जो हमारे पास प्रॉपर्टीज़ ऑफ inequalities हैं उसमें पहली जो प्रॉपर्टी है वो है ट्रिचोटॉमी। पहली प्रॉपर्टी है ट्रिचोटॉमी। इसमें वो आपके पास कहता है, कंडीशन यही है for all A B C are the element of real number. तो कहता है कि याद रखें कि अगर ए छोटा है बी से, एक नंबर है वो बी से छोटा है, एक नंबर है वो बी से छोटा है और बी छोटा है सी से, गौर करिएगा, असलम छोटा है कासिम से और कासिम छोटा है अकबर से। असलम छोटा है कासिम से और कासिम छोटा है अकबर से, तो लिहाजा पता चल रहा ना कि जो हमारे पास असलम है वो अकबर से भी छोटा है। तो आपने सिर्फ इतना लिखना है देन ये लें जी, यानी कि कहता है अगर ये इससे छोटा है और ये इससे छोटा है तो ज़ाहिर सी बात है ये सबसे छोटा है, तो ये भी इससे छोटा होगा। और उसके बाद दूसरी प्रॉपर्टी है, सॉरी बच्चों ये मैंने गलत आपको करवा दी, गलत नहीं कराई, प्रॉपर्टी सही करवाई है, इसका नाम गलत लिख दिया। इसका नाम था ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी, जो ऊपर पड़ी ना ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी, ये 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 यही थी ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी, तो नाम जो सा वो डिफरेंट लग गया। तो अब हमारे पास दूसरी जो आती है वो है ट्रिचोटॉमी। ट्रिचोटॉमी जो सी आप बहुत आसान प्रॉपर्टी है, अगर आपके पास for all A B C जो से हैं वो रियल नंबर है, तो कहता है या तो भाई ए बराबर होगा बी के, या ए छोटा होगा बी से, या फिर जो ए है वो बड़ा होगा बी से। इसके अलावा कोई कंडीशन नहीं हो सकती। दो चीज़ों के दरमियान जब आप रिलेशन लाएंगे, या तो ए क्या होगा बराबर होगा बी से, या फिर ए छोटा होगा बी से, या फिर ए बड़ा होगा बी से। उसके बाद हमारे पास आ जाती है एडिटिव प्रॉपर्टी। सेम इसी तरह ये जो हमने एडिटिव प्रॉपर्टी पढ़ी।
एडिटिव प्रॉपर्टी में वो आपको कहता है कि अगर ए छोटा है बी से, अगर ए छोटा है बी से, तो याद रखिए आप ए में कुछ ऐड कर दें और वही चीज़ आप बी में भी ऐड कर दें तो इनके रिलेशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो ए प्लस सी छोटा ही रहेगा किससे, बी प्लस सी से, ए छोटा ही रहेगा। और यही कंडीशन आप ऐसे भी कर सकते हैं, अगर ए बड़ा है बी से और आपने ए में कुछ ऐड कर दिया और वही चीज़ ऐड कर दी बी में, तो इनके फंक्शन रिलेशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो ऐसे ही रहेगा। उसके बाद हमारे पास आ जाती है मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी। मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी में वो आपको कहता है कि याद रखिए अगर ए बड़ा है बी से तो भाई अगर आप इसके साथ जो मल्टीप्लाई करेंगे वो इसके साथ भी मल्टीप्लाई करेंगे तो रिलेशन में फ़र्क नहीं पड़ेगा। और सेम ऐसे ही इसके साथ जो मल्टीप्लाई करेंगे वो फ़र्क नहीं डालेगा। लेकिन ये कंडीशन तब है जब आपका सी बड़ा हो ज़ीरो से, जब आपका सी क्या हो, बड़ा हो ज़ीरो से। यानी कि इसका मतलब ये है कि ये है फॉर इधर एग्जांपल से समझाता हूँ, ये थोड़ा ट्रिकी है। आपके पास दिया हुआ पाँच बड़ा है तीन से, तो आपने क्या किया, आपने किया पाँच को मल्टीप्लाई किया तीन से, तीन नहीं करते, तीन तो लिया हुआ चार से, और तीन को भी मल्टीप्लाई कर दिया चार से, ये कितना बन गया बीस, और ये कितना बन गया बारह, एक बन गया बीस और एक बन गया बारह। ये है ग्रेटर देन ज़ीरो। और अगर यही कंडीशन हो, ए बड़ा है बी से, ए सी छोटा हो गया बी सी से, ये कब हो जाएगा, जब सी छोटा होगा ज़ीरो से। कंडीशन यही लेते हैं आपको समझ कर समझाने के लिए। देखिए ए पाँच है, इससे मल्टीप्लाई कर दिया माइनस चार, और तीन है मल्टीप्लाई कर दिया माइनस चार। अब ये क्या है, माइनस बीस, और ये क्या है माइनस बारह, ये माइनस बीस माइनस बारह। अब ये कंडीशन ये तो नहीं रहेगी, ये उल्टा हो जाएगा क्योंकि माइनस बीस छोटा होता है माइनस बारह से। तो मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि अगर तो पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे मल्टीप्लिकेशन में तो कंडीशन सेम रहेगी, और अगर नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कंडीशन रिवर्स हो जाएगी। कंडीशन क्या हो जाएगी? रिवर्स हो जाएगी। ये बात लाजमी जहन में रखिएगा। उसके बाद आ जाता है multiplicative inverse property. Multiplicative inverse, अब ये ये क्या बोला है, पीछे भी पढ़ कर आए हैं, तो कंडीशन सेम है। वो कहता है याद रखिए A does not equal to zero और B does not equal to zero, यानी कि इधर ज़ीरो नहीं होना चाहिए। और आपके पास नंबर दिया हुआ है A is lesser than B, A is lesser than B. तो याद रखिए इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, इसको भी उल्टा कर दो वन ओवर ए और इसको भी उल्टा कर दो वन ओवर बी, लेकिन याद रखिए साइन इसका उल्टा हो जाएगा, साइन इसका उल्टा हो जाएगा, साइन इसका उल्टा। इसके एग्जाम्पल समझाता हूँ। वो कहता है आपके पास है पाँच छोटा है दस से, पाँच छोटा है दस से। अब इसका भी इन्वर्स लिया वन बाय फाइव और इसका भी इन्वर्स लिया वन बाय टेन। अब गौर करें वन वन बाय फाइव ये किसके बराबर होता है, वन बाय फाइव बराबर होता है ज़ीरो पॉइंट टू के, और वन बाय टेन किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है ज़ीरो पॉइंट वन के। अब देखें ज़ीरो पॉइंट टू बड़ा होता है ज़ीरो पॉइंट वन बड़ा होता है, ज़ीरो पॉइंट टू बड़ा होता है या ज़ीरो पॉइंट वन बड़ा होता है, तो ज़ाहिर सी बात है ज़ीरो पॉइंट टू बड़ा, तो ये ले जी साइन उल्टा हुआ या नहीं हुआ। तो वो यही कहता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में याद रखिए कि उल्टा नंबर। अब मैं आपको कहूँगा पाँच बड़ा है सात से, ये गलत, पाँच छोटा है सात से, लेकिन वन बाय फाइव बड़ा हो जाएगा वन बाय सेवन से। ये चीज़ आपने जहन में रखनी है। एम सी क्यूज़ अगर आपको पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब, और जो यहाँ वहाँ से आवाज़ें आती हैं इसको प्लीज़ इग्नोर करें। कुछ चीज़ें हम कंट्रोल कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते, तो आप लाजमी शेयर करें अगर आपको समझ आई है। इंशाल्लाह आगे हम जो उनसे वो एक्सरसाइज के सवाल करेंगे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।